मन सुंदर में नाहर कहता है कि आप किन्नर हैं, आप भी तो बच्चे को जन्म नहीं दे सकती, लेकिन आपके मन में भी ममता नहीं है क्या? ममता है तभी तो आप हर एक घर में बच्चे को आशीर्वाद देने जाती हैं। तो किन्नर कहती है, बेटा तूने मेरी आँखें खोल दी, अब मैं ऐसा नहीं कहूँगी, मैं समझ गई तू क्या कहने वाला है। और फिर तीनों को आशीर्वाद देती हैं, नाचती हैं और बोलती हैं कि जब बच्चा होगा तो इससे ज़्यादा नेंग लेंगे आपसे, आपके घर फिर से आएँगे और खुशी खुशी उनके घर से वापस चली जाती हैं नाचते हुए। और फिर अग्नि कहती है, लो पूरा काम बिगड़ गया, अब सब कुछ हो गया। यहाँ बाहर आकर अग्नि से कहती हैं कि उन दोनों की जोड़ी कोई नहीं बिगाड़ सकता, वो दोनों एक दूसरे की ढाल हैं, पैसे तो हम उन्हीं से ले लेंगे जब बच्चा होगा तो। अग्नि कहती है, नहीं, बच्चे की माँ तो मैं ही रहूँगी। तभी दादी बोलती है, मुझे यहीं पर उतार दे और उसे उतार देती हैं और फ़ोन करती हैं, मैसेज करती हैं कि जल्दी से आ जाओ समर। तो समर की गाड़ी आ जाती है, जूही देख कर खुश हो जाती है और फिर अचानक से वहाँ पर फूल उड़ने लगते हैं दोनों के ऊपर जो दादी कर रही हैं और समर और जूही एक दूसरे को देखते रह जाते हैं। यहाँ पे कहती है अग्नि कि मुझे अजीब लग रहा है, नींबू पानी बनाकर ला दो। तो रूही कहती है, ठीक है, मैं बनाकर ला रही हूँ। जब तक वह जाती है तो पीछे से दादी आ जाती हैं और कहती हैं, तेरा क्या प्लान है? समर कहता है कि चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ जहाँ तुम्हें जाना है। अपनी गाड़ी में बिठाने वाला होता है तो आईने में दादी दिख जाती हैं और समझ जाती है जूही कि ये सब प्लान दादी का है, समर कुछ अचानक से नहीं आया, बुलाया है दादी ने और उसका प्लान बदल जाता है। कहती है मुझे कहीं नहीं जाना, मैं ऑटो में चली जाऊंगी और समर रोकता रह जाता है, वह ऑटो में बैठकर चली जाती है और समर कहता है बताओ तो क्या हो गया। दादी बोलती है क्या हो गया, क्यों चली गई? तो कहता है पता नहीं क्या हुआ है। यहाँ पे नाहर बहुत दुखी सा बैठा है और सोच रहा है उन औरतों की बातों के बारे में जो भला बुरा उन्होंने रूही को कहा था। रूही कहती है आप मत परेशान होइए, मैं बिल्कुल दुखी नहीं हूँ, कोई मुझे कुछ भी कहे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप मेरे बारे में जो सोचते हैं उससे मैं खुश हूँ। और फिर जब नीचे जाती है रूही तो उसे किसी चीज़ की आवाज़ आती है, वह सोचती है अग्नि के कमरे से किस चीज़ की आवाज़ें आ रही हैं।